Bihar के दो युवा नेता और दोनों युवा नेता अपने आप को साबित करने के लिए खूब मेहनत कर रहे हैं, पिता की विरासत को संभाल रहे हैं और जनता के सामने ये दिखा रहे हैं कि हम आपके लिए बेहतर लीडर साबित हो सकते हैं। एक केंद्र में अभी मंत्री बने हुए हैं और एक Bihar में नेता विरोधी दल बनकर बैठे हुए हैं। लेकिन अब नेता विरोधी दल पर चर्चा करेंगे, Tejaswi Yadav पर चर्चा करेंगे कि किस तरीके से Tejaswi Yadav अपने थाली में पड़े भोजन को चिराग पासवान की तरफ बढ़ा रहे हैं और चिराग पासवान के पाले में गेंद डाल रहे हैं। पिच पूरी तरीके से तैयार कर चुके हैं। चिराग पासवान को गुगली फेंक कर ये कह रहे हैं कि तुमको जितना बाउंड्री के बाहर बॉल को भेजना है भेज दो। अब आप सोच रहे होंगे कि ये बातें हम क्यों कर रहे हैं, क्यों चिराग पासवान को क्रिकेट का इतना बेताज बादशाह बता रहे हैं और Tejaswi Yadav को इस तरह दिखा रहे हैं कि Tejaswi Yadav कुछ नहीं कर सकते। इसके पीछे कई कारण हैं। पहले कारण की चर्चा करेंगे। Tejaswi Yadav चुनाव तक Bihar में रहते हैं, चुनाव खत्म होते ही Bihar से गायब हो जाते हैं। दूसरा कारण, सदन के अंदर Tejaswi Yadav का न रहना ये बताता है कि वो विपक्ष की भूमिका सही तरीके से नहीं निभा रहे हैं और चिराग पासवान जिस तरीके से अपनी बातों को रख रहे हैं, चिराग पासवान जनता से जिस तरीके से मिल रहे हैं, केंद्र में मंत्री हैं उसके बावजूद भी Bihar पर उनका ध्यान जिस तरीके से है, तेजस्वी की मुश्किलें बढ़ रही हैं। Tejaswi Yadav ये सोच रहे हैं कि हम भी Bihar के मुख्यमंत्री बनेंगे, लेकिन चिराग पासवान भी सोच रहे हैं कि Bihar के मुख्यमंत्री हम भी बनेंगे। चिराग पासवान के पीछे दो पॉजिटिव कारण है, एक कि उनको nitishkumar का साथ भी अब मिलने लगा है और दूसरा कि वो केंद्र में मंत्री रहते हुए भी Bihar को देख रहे हैं। जब भी उनसे लोग पूछ रहे हैं कि एक केंद्र का मंत्री और एक Bihar का मुख्यमंत्री की कुर्सी कौन चाहिए, चिराग सीधे कह रहे हैं कि Bihar का विकास, यानी Bihar की मुख्यमंत्री की कुर्सी पर चिराग को बैठना है। और दूसरी तरफ जिसे सब मौका मिल रहा है, जिसके पास विधायक हैं, जिसे नेता विरोधी दल बनाया गया है, वो चाहे तो सरकार को घेर सकता है, वो मुख्यमंत्री की कुर्सी से इतना सा दूर है, लेकिन फिर भी वो नहीं चाहता कि वो मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठे। लेकिन चिराग पासवान की अगर बात करें तो चिराग पासवान मुख्यमंत्री की कुर्सी से कोसों दूर हैं, लेकिन फिर भी उनको आज भी ऐसा लगता है कि वो मुख्यमंत्री बन सकते हैं अगर मौका मिले तो। Tejaswi Yadav की तुलना चिराग से हम कभी नहीं करते, लेकिन अब करना पड़ रहा है। तेजस्वी और चिराग में एक बेहतर कोई नेता साबित होगा तो शायद कोई चिराग पासवान का नाम लेगा, तेजस्वी का नाम नहीं लेगा। चिराग पासवान अभी के समय में बेहतर नेता साबित हो सकते हैं। एक भी विधायक नहीं रहने के बाद भी चिराग पासवान ने हमेशा nitishkumar से सवाल पूछा है और आज भी nitishkumar के साथ रहते हुए भी चिराग पासवान Bihar के बारे में सोचते हैं।
लेकिन Tejaswi Yadav Tejaswi Yadav को Bihar से कोई मतलब नहीं। दिल्ली में है, लंदन में है, कहां है, किसी को कुछ पता नहीं। Tejaswi Yadav को सदन में लोग ढूंढ रहे हैं, उनके विधायक ढूंढ रहे हैं, उनके विधायकों को समझ नहीं आ रहा है कि सदन में करना क्या है, उनका नेता ही नहीं है सदन में। लेकिन चिराग पासवान को अगर यह मौका मिलता तो शायद चिराग पासवान आज सदन में मजबूती से खड़े रहते। तुलना नहीं की जा सकती। एक सांसद हैं, केंद्र में मंत्री हैं और एक विधायक हैं और नेता प्रतिपक्ष हैं, तुलना नहीं की जा सकती। लेकिन जिस तरीके से Tejaswi Yadav के पाले में जो गेंद है वो Tejaswi Yadav आसानी से चिराग के पाले में डाल रहे हैं और चिराग इसे देख रहे हैं, समझ रहे हैं कि किस तरीके से बैटिंग करनी है। Tejaswi Yadav को लगता है कि सिर्फ और सिर्फ मेरे लिए मुख्यमंत्री की कुर्सी बनी है, उप मुख्यमंत्री की कुर्सी बनी है, नेता विरोधी की कुर्सी तो मेरे लिए बनी ही नहीं, क्योंकि उस पर कांटे लगे हुए हैं, उस पर हम बैठ नहीं सकते। कमर का दर्द पता चलता है, लेकिन उसी कमर के दर्द में आपने चुनाव में यात्रा किया था, उसी कमर के दर्द में आपने अपनी पार्टी के लिए चुनाव प्रचार किया था। कमर का दर्द इतना भी नहीं बढ़ा कि आप सदन में आने से डरे हुए हैं। चाहे आपको डर लग रहा है, किस बात का डर, आखिर आप सदन आना क्यों नहीं चाहते? Tejaswi Yadav से यह सवाल जरूर रहेगा कि अपने पाले का गेंद आप चिराग के पाले में क्यों डाल रहे हैं। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहें The India Top.